हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। Primary teacher salary के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो है क्योंकि आप सभी ज्वाइन कर चुके होंगे, नया नया ज्वाइनिंग किया है और अंतर्मन में अब सीधा सा प्रश्न है कि ज्वाइनिंग के कितने दिनों बाद सैलरी मिलती है, सबसे इम्पोर्टेंट प्रश्न। दूसरा कि ज्वाइन किए हुए इतना समय हो गया है, अब कितने दिनों बाद सैलरी मिलना प्रारंभ हो जाएगी, तमाम तरीके के आपके प्रश्न हैं। तो इस छोटे से वीडियो में आपको जानकारी देने की कोशिश करूंगा और आपको इन प्रोसेस के ज़रिए कौन-कौन से प्रोसेसेस के ज़रिए आपको गुजरना पड़ेगा, आप अपना क्या कर्तव्य निभा सकते हैं और सैलरी कितनी मिलेगी, एक मोटे-मोटे तौर पर primary teacher salary के ऊपर ये वीडियो है। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। और डिस्क्रिप्शन में सभी प्लेलिस्ट के लिंक है जो प्राइमरी टीचर्स के, टीचर्स को बहुत हेल्प करेंगी। तो लगातार ये सीरीज़ चलती रहेगी, तो चैनल पर नहीं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए बातचीत प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि आपने जब ज्वाइनिंग की होगी तो ज़िले में ज्वाइनिंग की है आपने, बीएसए कार्यालय पर आपका मेडिकल सर्टिफिकेट सारी चीज़ें हो गई होंगी कंप्लीट और आप ज्वाइनिंग होने के बाद आपके सिग्नेचर होने लगे होंगे। बीआरसी पर फिर आप पहुँचे होंगे, ज्वाइनिंग लेटर विद्यालय का मिला होगा और फिर बीआरसी से अप्रूव्ड होते ही आप विद्यालय पहुंच जाएंगे और विद्यालय पर भी ज्वाइन कर लेंगे। अब आता है इम्पोर्टेंट बात कि हम ज्वाइन कर चुके हैं और अब कितने दिनों बाद, क्योंकि अब अगला जो प्रोसेस है वो है सैलरी का। तो सैलरी का अगर मैं बात करूँ तो ज्वाइनिंग के लगभग ही डिपेंड करता है आपका जो आपके डॉक्यूमेंट्स जो सबमिटेड हैं वो कितनी जल्दी अप्रूव्ड हो जाते हैं, कितनी जल्दी ऑथेंटिकेट हो जाते हैं, कितनी जल्दी उसका कह सकते हैं ना विधिमान्य कर दिया जाए, उसको सही से ऑथेंटिकेट कर दिया जाए संबंधित यूनिवर्सिटी या बोर्ड के जरिए। जैसे आपका दसवीं की मार्कशीट होगी, टेंथ रिजल्ट होगा आपका, प्रमाण पत्र होगा, ट्वेल्थ का रिजल्ट और प्रमाण पत्र होगा, ग्रेजुएशन का होगा, बीएड का होगा, बीटीसी का होगा, डीएलएड का होगा, है ना, तो ये अप्रूव्ड होगा। टीटी की मार्कशीट अप्रूव्ड होंगी। फिर उसके बाद सैलरी का जो होगा आगे का काम होगा। तो सबसे पहला जो प्रोसेस होता है वो आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का होता है। जी हाँ, बस सिर्फ और सिर्फ काउंसलिंग के समय या ज्वाइनिंग के समय ही डॉक्यूमेंट अप्रूव्ड नहीं होते हैं, वेरीफाइड नहीं होते हैं। ये संबंधित यूनिवर्सिटी और बोर्ड के द्वारा जब वेरीफाइड हो जाता है, वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है, तब से आपकी सैलरी प्रारंभ हो जाती है। तो I hope इस बात को आप समझ चुके होंगे। अब आते हैं बात, फिर भी ज्वाइनिंग के लिए कितने दिन लग जाते हैं स्टार्ट होने में सैलरी। अब दूसरा स्टेप का प्रश्न ये है, तो इसको अगर मैं बताऊं कि संबंधित बोर्ड या यूनिवर्सिटी, जैसे आपकी टेंथ और ट्वेल्थ की कम से कम दो या तीन डिग्री या रिज़ल्ट आपकी ऑथेंटिकेट अप्रूव्ड हो जाती है, तो उस दिन से आपकी सैलरी मिलना आ, कह सकते हैं कि शुरुआत हो जाती है सैलरी आने की ही। इस बात को I hope आप समझ गए होंगे। अब ये दो से तीन जो रिज़ल्ट हैं वो अप्रूव्ड कितने समय में हो जाते हैं, तो लगभग इसको जैसे आपकी बैच का कंप्लीट जो आपका जितनी वैकेंसीज होंगी एक साथ आपकी बैच आई, उसने ज्वाइन किया, तो उस ज्वाइनिंग की डेट लगभग जो हफ्ते भर का अंतराल रहता है सबके ज्वाइनिंग का, उससे लेकर लगभग एक माह के ऊपर और इसको लगाकर दो महीने, एक माह से लेकर दो माह के बीच में संबंधित बोर्ड या यूनिवर्सिटी को संबंधित बीआरसी या संबंधित बीएसए के द्वारा, अधिकारियों द्वारा भेज दिया जाता है यूनिवर्सिटी। क्यों? क्योंकि जब आपने काउंसलिंग कराई होगी तो आपके रियल ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो काउंसलिंग में जो जमा होती है ज़िले में, वो बीएसए ही संबंधित उससे होते हैं, है ना। तो आपका अब आपको क्या करना है, इस प्रक्रिया के अंतर्गत आपकी महती भूमिका है। ये हम लोग सोच के बैठ जाएंगे कि विभाग का काम है, विभाग करेगा, तो विभाग तो आराम से करेगा और सैलरी आपकी साल भर छः महीने बाद आएगी, है ना। तो आपको करना क्या है कि आपको अपने स्तर पर जांच प्रक्रिया प्रारंभ करते रहना है। आपको बार-बार इसके लिए कंसर्न होना पड़ेगा, बार-बार इसके लिए खोजबीन करते रहना पड़ेगा, बार-बार संबंधित बीएसए से, बीआरसी से मिलते रहना पड़ेगा। और सीनियर तो आपके साथ होंगे ही प्राथमिक में, उनसे भी कंसल्ट करते रहिए, जानकारी प्राप्त करते रहिए। इससे फ़ायदा ये होगा कि जिस संबंधित बोर्ड या यूनिवर्सिटी को, और ये भी याद रखिएगा जो लिस्ट भेजी जा रही है सबके संबंधित बोर्ड को, उस लिस्ट में फिर आपका नाम है कि नहीं है, और फिर जो लिस्ट सैलरी को अप्रूव करने के लिए जा रही है तो उसमें आपका नाम है कि नहीं। कई बार होता है कि कई लोगों के नाम छूट जाते हैं, फिर बाद में वो ऑथेंटिकेट होते हैं तो उनका महीने दो महीने पीछे से सैलरी स्टार्ट हो जाती है। हालांकि इसमें सैलरी आपकी उसी दिन से ही मिलेगी जिस दिन से आपने ज्वाइनिंग की है, ज्वाइनिंग डेट से ही, लेकिन आने में, मैं ये बात कह रहा हूँ कि आने में इतना समय लग सकता है, ठीक है। अब सैलरी आएगी कितनी, ये डिपेंड करता है आपके बेसिक पे पे। बेसिक पे आप सभी को पता है प्राइमरी टीचर्स का पैंतीस हज़ार चार सौ है बेसिक पे, है ना। और फिर उसके बाद इसी बेसिक पे में आपका डीए ऐड हो जाता है दस प्रतिशत, माफ़ करिएगा डीए आपका जो अभी सेवनटीन परसेंट ऑन गोइंग है, जो आपका स्टार्ट होगा वो लगभग ट्वेंटी वन परसेंट, तो डीए के ऊपर डिपेंड करता है, प्लस आपका एचआरए उसमें ऐड हो जाता है, ठीक है ना। एचआरए लगभग तेरह सौ चालीस रुपये ग्रामीण क्षेत्रों का और शहरी क्षेत्रों का लगभग तेरह सौ चालीस से लेकर दो हज़ार तीन हज़ार तक वो हो जाता है, तो मिनिमम तेरह सौ चालीस रुपये स्टार्टिंग है। तो इन सभी चीज़ों को जोड़ने के बाद जो कहते कह सकते हैं कि जो सैलरी होनी चाहिए वो लगभग बयालीस हज़ार प्लस आपकी सैलरी रहेगी।
लेकिन इसमें एक जीआईएस कट जाता है आपका। जीआईएस क्या होता है? इंश्योरेंस होता है, बीमा होता है, विभाग के द्वारा कराया जाता है। लगभग वो सौ रुपये के आसपास, सत्तासी रुपये आपका जीआईएस कट जाता है। तो तब भी लगभग बयालीस हज़ार तक आपका रहेगा। अगर मैं डीए के ऊपर डिपेंड करता आपका मोटा मोटा बढ़ना और घटना, डीए सेवनटीन परसेंट है तो लगभग वो कम थोड़ा रहेगा, डीए ट्वेंटी वन परसेंट हो जाएगा तो वो बढ़ जाएगी सैलरी आपकी बयालीस हज़ार के ऊपर हो जाएगी, है ना। तो ये एक मोटा मोटा मैंने आप लोगों को छोटे से वीडियो में जानकारी देने की कोशिश की है और आपके जिस प्रकार के कमेंट आएंगे उस पर वीडियो लगातार आपको अब सीरीज़ मिलती रहेगी। तो डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, ज़रूर चेकआउट करिएगा और आपके पास जितने भी प्रश्न हो आप पूछिएगा, संबंधित वीडियो से बनती रहेगी। सभी चयनितों को ढेरों शुभकामनाएं। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिएगा। Best of luck, thank you so much.